आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ A measurable decrease in pH in the lumen of Thylakoid is because of Thylakoid के जो lumen है उसमें pH decrease हो जाता है चार स्टेटमेंट्स दिया है और पूचा है कि इनमें कौन सा स्टेटमेंट्स सही रीजन देता है कि क्यों lumen का pH decrease है A. Active pumping of H-plus to stroma through F0-F1 complex B. Removal of H-plus from lumen for reduction of NADP-plus C. Removal of H-plus to lumen from stroma by a proton carrier in ETS D. Presence of Enzyme NADP-deductase on lumen side of Thylakoid membrane तो पहले तो समझते हैं कि decrease in pH इसका मतलब होता है increase in hydrogen and concentration तो अगर question में लिखा है कि pH decrease हो जाता है lumen में यानि कि हम से पूछाए कि कौन सा रीजन है जिसकी वज़े से lumen में hydrogen का concentration बढ़ रहा है तो अगर structure देखे हम thylakoid का यानि कि कुछाओ Ск फुमें हाए कि कॉछाओ देखे हाए baik तो लियूमेन के अंदर हैड्रोजेन आन कंसेंट्रेशन बढ़ रहें यह अगर ल्क का पीयस भन है यह पीस्ट्व है और यह रोट आखरो केलियर and this is the f0 one particle यह है nano human or your halaloid का stroma and this is the thylacoid membrane तो जो proton carriacs हैं वो क्या करते हैं कि stroma से hydrogenine लेकर lumen के अंदर डालते रहते हैं whereas जो f0 f1 particle है वो lumen से hydrogen निकाल कर स्ट्रोमा में डालते रहते हैं इसके बदले में यह ATP सिंतेसाइज करते हैं स्ट्रॉम ADP तो प्रोटोन केरियर्स सचे साइटोक्रोम भी साइटोक्रोम F यह जो है वो हाइड्रोजन एंको स्ट्रोमा से ल्यूमन में पुछ करते हैं जब यह ट्रांसपोर्ट कर रहे होते हैं एलेक्ट्रोंस तो दैट इस दे रीजन कि ल्यूमन का जो पी एच है वो डिक्रीस हो जाता है इन में से अप्शन C यह जो है रिमोवल अप एच प्लस्टी लुमन फों स्ट्रोमा भाई अप्रोटोन केरियर इन ETS यह जो है वाट्साप कीचे अपने डाउट्स आट चार्सो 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 पर